हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कि अ कि दो कि अ, हमारे गार करें यह सकी कि दे खूअने आएयोन कि अ हम एक मारश कि दूड़दीन कि आहीं dal काل आए कि अ मैं िरब जाल एग प्यान प्रहएं एड़ से विर अाल, जिसे थार्ण में भीजिए से जाल, कि मैं दोलो जाल, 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 जाल... पबालेको झाल झाल पोवन, तुम हो, मेरी तो चान नहीं निकल गई थी जान तो तरी वैसे भी निकाल लेगी मेडा अगर उसे ज़रा भी भनक लग गया ना कि तु यहाँ आई थी जायां से पोवन, मेडम से कुछ बत कहना मैं तु बस यह देखने आई थी कि अंदर क्या आया तरा दिमाग खराब हो गया तुझे मौट से डर नहीं लगता लगता है बहुत डर लगता है इसलिए तो एक बार भागने की कोशिश की थी और अब यह जानने की कि मेडम ने कौन सा जानवर पाल रखा है यहां पर यह ना भागने की बात तो तु भूल जा और अगर हम यहां से निकल भी गए तो जन्दी जन्वर हमें खा जाएंगे नहीं तो मेडम के आदमी हमें मार देंगे भूबन मैडम के साथ जीना भी तो पलपल मनने जैसा ही है ना कब क्या कर दे कुछ पता ही नहीं रहता आठ बच गए यहां तो सब हमने सेट कर दिया है अब ज़रा देखूं यह हिना और भूबन क्या कर रहे हैं लगता है वहां भी हमें ही देखना होगा खाना तो बहुत अच्छा बनाया ही ना जी तुमने वो सलाद बनाया जैसा हमने बताया था काट दिया जी जरा दिखाओ तो भूबन तुम यह सारे चामच साफ कर दो यह सारा सालेट तुमने बनाया है जी मैं अपने इन हातों से जी जरा देखूं तो सही शेप तो ठीक है गुलाई भी है भैमो यह गलती से ऐसे हो गया हिना हमने कहा था ना कि आज की रात हमें कोई भी गलती नहीं चाहिए कोई बात ने अब जितनी कलती हुई है उतनी ही सजा मिलेगी बात हुई है रात हुई मासी आप प्यूनी खारी है मेरा सूप आ रहा है भुवन और सब सब कैसा चल रहा है तुम चारों के साथ सब ठीक है ना जी मासी सब ठीक है लेकिन आप ऐसा की पूछ रही है ऐसे ही पूछ रही थी निर्मल तुम्हारी बेठी की तब्यद ठीक नहीं रहती और सुना है कि काम में भी डिपेका तुमने बैंक से लोन लिया था ना और वो लोन चुका नहीं पाई सुना है बैंक ने तुम्हारे बिजनिस को टेक ओवर कर लिया अनिकेट सुना है तुम जुए की रखम नहीं चुकाबाए इसलिए किसी डॉन के गन पॉइंट पर हो माई डियर समीरा तुम्हारा भी कुछ ऐसा ही हाल है लेकिन आपको इस सब कैसे बता जला हवा बेटा हवा हवा तो यहां वहां बहती रहती है अपनों की अच्छी बुरी आबादी बरबादी की ख़बर तो मिलती रहती है ना मासी कि हम सबको यहां पर बेजज़त करने गले बुलाया आपने आप कभी सुधरी नहीं सकती मासी और इस तरह हम पर नजर रखने का क्या मतलब है और मासी आपने तो कहा था कि हम चारों को इस तरह इतने दिनों बात यहां पर बुलाने के पीछे आपका कोई मकसद है? क्या यही वो मकसद था? अरे मकसद पर ही तो आ रहे हैं हम तुम लोग रुख क्यों गए? खाना खाओ बच्चों खाओ हम सोच रहे थे कि यह जो हमारी सारी प्रॉपर्टी है यह हवेली यह किसी के नाम पर कर दें तुम चारों में से किसी एक के नाम पर पर मासी आपका यह हमारी सा मजदाग तो नहीं कर रही हैं न? हाँ आप क्यों हम लोगों कुछ देने लगी? वैसे भी आपने हमसे और अपने भाई बेनों से कोई रिष्टा तो रखा नहीं है अरे सच बात तो यह है कि कभी ना कभी किसी ना किसी को तो यह वसीहत चाइदा देनी ही है मुझे तो क्यों न अब? मैं सोच रही थी कि तुम चारों में से किसी एक को यह दे दूँ तो किसको बनाएंगी आप? जो भी तुम चारों में से सिंदा बचे सिंदा? मासी यह क्या मजाग है हम सब तो अच्छे बले है हमें क्यों कुछ होने लगा? मौत है बेटा किसी को भी आ सकती है कभी भी and trust me किसी भी रूप में मासी जी, यह क्या हो गया? उता रहता है मासी, यह आवाज कैसी लगता है कोई जंगली जानवर आव सोच लो कर दोंगी कहीं मैं, इनकी भी उंगलिया तो नहीं काट देगी अब उंगलियां कटे या हाथ यह लोग वही करेंगे जो तीन सो क्रोड की बात सुनकर कोई भी आदमी करेगा मरेंगे यह मारेंगे इसाहब लोग पता नहीं इतने सुवे सुवे ऑफिस क्यों आजाते हैं निर्मल, यह सही नहीं है तुद के जिन्दगी और मौत का खेल खेलना चाहते हो तो और क्या करू प्रिया अब यह भी हॉस्पिटल से आ रहा हूँ यही बेटी, जिन्दगी और मौत के भी जूल रही है उसकी रिपोर्ट साथ ही हॉस्पिटल में पेमेंट करना होगा लाखों में पेमेंट है नहां से लाओंगा इतने पैसे निर्मल, एक जिन्दगी बचाने के लिए एक जिन्दगी दाओ पर लगा रहे हो तुम कहीं ऐसा ना हो जाए कि जिन्दगी भी चली जाए और प्रॉपर्टी भी लेकिन प्रिया, ऐसा भी तो हो सकता है न कि जिन्दगी भी बच जाए और प्रॉपर्टी भी मिल जाए लेकिन तुम्हारी आंटी तुम्हारे साथ कौन सा मौत का खेल खेल खेलेगी तुम्हे पता भी है? पता नहीं यार लेकिन इस वर जिंदगी के जे चौराए पे मैं खड़ा हूँ मेरे पास ये खेल खेलने के अलबा और कौई रास्ता नहीं है निर्मल सर्फ आपके नाप पे कुरियर है इतनी सुभे सुभे किसका कुरियर? शायद हॉस्पिटल से होगा मेरी बेटी की रिपोर्ट्स कम इन तु रिपोर्ट ही है? ये कैसा मेडिकल रिपोर्ट है? हाँ थोड़ी अजीब सी है ना? हाँ ये क्या? ये जो आपके सामने लाल रंग का बटन दिख रहा है उसे दबाएए तो आगे की जानकारी प्रप्त होगी स्ट्रेंज देख लेते क्या है क्या हुआ क्या हुआ साब मेरी उंगली पस गाई है साब कुशिक चड़ो उंगली निकल लेकी सारी कुशिक तो करो पर निकल लेकी साब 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 आख तुम जाके फॉसेंट लेकिया जल्दिया रहा निर्मार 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 हेलो समीरा तु कहां हो कई दिखाई नहीं दे रही क्या है यार तुमने बुलाया और अच्छा मैं वेट कर रहे हूं तुम जल्दी आओ हाँ जल्दी आओ तुम प्लीज प्लीज आओ प्लीज आओ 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 चुहेदान, यह मेडिकल रिपोर्ट इसके उपरो बटन लगा हुआ था, जैसे निर्मल ने उस बटन पर उंगली लगाई, उंगली इस चेद के ज़री अंदर चली गए, जैसे उंगली आंदर चली गए, इसके अंदर लगा हुआ ये … ट्राप, इसके उंगली पज गए और कट गए इस पर लगा हुआ जेहर उसकी कटी हुई उंगली के ज़रीय चरीर में चला गया सर, और हॉस्पिटल पहुचके ही दस मिनिट के अंदर निर्मल की मौत हो गई आप लोग निर्मल के कजिन है ना? क्या लगता आपको? कौन कर सकता है साथ? चुप क्यों हो तुम लोग? क्या निर्मल का किसे के साथ कोई जगडा था? कोई दुश्मनी थी? तुम दौनों सच बताते कि ओ नहीं हो तुम दौनों की वो पैसे वाली अंटी जो तुम्हाज साथ मौत का खेल खेल रही थी क्या? मौत का खेल? कौन सी अंटी? सर, एक्शुली सर, हमारी एक अंटी है मंदीरा अंटी वो काफी रही से सर उन्होंने हमसे कहा था कि हम सोच रहे थे कि ये जो हमारी सारी प्रॉपर्टी है ये हवेली तुम चारों में से किसी एक को ये दे दे जो भी तुम चारों में से जिन्दा बचेगा उसके नाम में सारी दौलत कर दूंगी पूरे तीन सौ करोड़ ये बात तुम लोगों ने हमसे पहले क्यों नहीं बताई हम निरमल को बचा सकते थे हम चारों सरसली के पाउ तक करजे में डूबे भे हैं या तो हम खुदकुशी कर लेते या तो फिर किसी लेंदार की गोली का शिकार हो जाते सरसे में मंदिर अंटी की शर्ट ने हमें जीने की उम्मीद दी सर आप लोगों को सब कुछ पता चल चुका है सर सर आप उने खिरफतार कर लीजिये सर वरना वो हम तीनों को भी माल डालेगी सर तीनों को? दीपिका वो तुमारी तीसरी कजिन का है उसका तो फो नहीं बनना रहे है सर आप सर कल रात किसी ने दीपिका को भी माल डाला सा उसकी लाश और एविडेंस हमने सब वरन से बच्वाती है सर दीपिका की शरीर पर बहुत ही अजीब तरीके के खरोंचो के निशाने सर्क्राइबर रहे है सरुन मंदीर आणटी की जान वा ने नवा तीपिका को खरोंच के मारा होगा विजीत लिएड़ को भी मार डाला मंदेर जी से आप लोग नहीं मिशते क्यों नहीं मिशते पढ़ाईगा यह उसे आप लोग पुशच कर रहे हैं देखे आप लुग समझ नहीं रहे हैं, मंदिरा जी आपके किसी भी सवाल का उत्तर नहीं दे सकती, वो आराम कर रहे हैं. अझे, क्या कर रहे हैं आप? अझे, आप मेरी बात को समझे हैं आप? अझे, क्या सुझे लोग.. अझे, आप खड़े रहे हैं आपे, लाउस दर्फ मंदिरा जी कहा है? मंदिरा जी, वो.. हिना? हिना? क्या होँ डोक्टर साब? एक पतिला पानी गरम करके लिए आप पानी गरम किया में लेके आती हूँ लोक्टर, अब घर में किसके दवित खड़ाब है? मंदिरा जी को परसों पारलेटिक अटाइक आया था सर, ये तो कानी में ट्विस्ट आ गया? हाँ सर, ये ऐसे हालत में.. वो खूँ ये? और सर, वो जानवर? ये तो वही आवाज है, जो हमने सुनी दी न? ये बात तो पकी है सर, आवाद हवेली के अंदर से ही आई है और सर, बहुत कथाना जानवर होगा न? कोई नहीं है, कोई जानवर नहीं है सर अवाज तो है? वोड़ी, मंकश, तो देखो ये बहुत सर भी कमाल है सर इतने खुगार जानवर को पकेनने के लिए हम दोनों को भीच दिया पकच, पकच, आवाज वहां से आ रही है पकच, आवाज दो, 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 दो क्च, आवाज चानवर, इत्स्माइ 보डर रही ओडर तरह बड़ा ताला, ताले का बाख, अधर किसी को नहीं जाने देने का इसलिए, चलो, हामें भी अंदर नहीं जाना चाहिए, है ना? अचिक! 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 अरे लाच बन के लेटरो हमने बोल हो के बाग जाएगा एगा? श्याज़ की अचिक! अचिक! प्रैक्टिस है प्रैक्टिस हो गए अच्छाने से सामने आगे तो लाज मेट के बैठ जाने का तो कहां से ये लोग सट दर्वाजे के अंदर से आवाज आ रही थी हाँ कहाँ? आय से यहां पे जानवर वानवर तो कुछ नहीं है दिमाज रहा किया सर मैं आपको पहले ही कह रहा था यहां कोई जानवर नहीं है तो फिर वो आवाज है? आईए मैं आपको दिखाता हूँ यह है वो जिससे पूरी हवेली में आवाज गुंसती है और इसके छोटी-छोटी स्पीकर हमने चार ओर लगा रखे हैं ओ, तो जानवर का सिर्फ साउंड एफेक्ट है जी हाँ और ये सब करने का मकसद क्या है? सर ये मंदिरा मेडम का एडिया है, चोड आपकों से बचने के लिए ये भ्याना का दाहर की आवाल हर 30-40 मिनिट के बीच में बसती रती है सर, मंदिरा जी ने काफी लंबी प्लानिंग की है अपने आपको बचाने के विए गवन आखरी मौका देता हूं, सच बता है यही कारण है या कुछ और है सर, मौने यही बूल रहा हूं, यही कारण है सर ये देखो बस इस पंजे के नापुनों में मास्के टुकड़े अटके हुए ये देखो, ये ये और ये मास्के टुकड़े बीपी का के है इसका मतलब साफ है डीपी का की मौत इस पंजे की वज़े से ही हुई सर, मंदीरा की बिमारी कहीं कोई नाटक तो नहीं हो सकता है, मंदीरा ने इन दोनों का खून किया और उस पे किसी को शक नहो इसलिए पैरलैटिक अटक का नाटक करके मंदीरा को एक्जेक्टली क्या हुआ है यह तो पता चली जाएगा बॉस टेस्ट चल रहे हैं तेकिन एक बात अगर निर्मल का हाथ चुएदानी में नहीं भी फंसता अगर डीपी का को कोई जानवर का भेश धरके नहीं भी मारता तो भी यह अगले 24 गंटे में मरी जाने तो भी यह अगले 24 गंटे में मरी जाने तो हो कैसे जाए ट्ट्स नवादार ताप लॉस यह दोनों डेट बोड़ीज की पाचन लली में यह काला काला सपधार और यह एक किस्म का जहर है वोडियन टी यह पाचन रसों के साथ रियक्ट करता है और अड़तालीस गंटे में अपना असर करता है अड़तालीस गंटे हुए और इंसान की मौत अच्छा सर यह समीरा ही है जिसने दिपिका को फोन किया था जब उस पर आहमला हुआ मैंने किया मैं कैसे गर सकती हूं सर नेरा तो फोन ही मेरे पास नहीं है जिस दिन हम लोग हवेली के थे उस दिन से गायब है और मैं क्यों दिपिका को मारूंगी मंदिरा की वसीयत के लाल अच्छ में सब मर जाएंगे तो सब कुछ आपका हो जाएगा क्यों नहीं सर्फ, एसा कुछ भी नहीं किया इन फैक जब मंदिरा अंटी ने मुझे कॉल किया था तो मैं तो मैं दिपिका ते मिली थी और मैंने बताय था कि आंटी ने हम चारो को इन शेवास किया और पर आम चारो साथ गय थे सर्फ पहरा निकेत, मैं साच कह रही हूँ ना? तेज मेर, तेज मेर, तेज मेर तेज मेर आप चारों लोगों ने वहाँ पर खाना खाया था? छी माई गॉड़ मतलब जहर इन दोनों के पेट में भी है सुर्डॉक्टर्स का कहना है के यह जहर अब उनके शरी में फैलना शुरू हो गया और दोनों के बचने के उमीद बहुत कम है पहली अभी पर वही एसर की कोई इतना खतरनाच जहर देने के बाद भी तो दुबारा क्यों मानना चाहता है? वही तो इसलिए लगता है अब जीत दो दुश्मन hai, दो जो इन चारों की जन की पीछे पड़े हैं दो दुश्मन हाँ, दो अलग अलग दुश्मन जो अपने अपने तरीके से इनकी जान देना चाहते हैं एक का तो पता है से अब इली में सही कोई है जिसने इन चारों को जाहर दिया था वह दूसरे का पता लगाना चाहिए दूसरे का आसर उनके बोल बस एक बहुत ही चौकाना वाला पर नाम सामने है क्या? वह है कि मंदिरा रामा ने कर रहे है उसे वाकई पहर जिक अटेक हुआ क्या? सिकिना, यह अटेक नेच्रल नहीं है क्या? तेरे कहने का मतलब क्या है? मंदिरा के खून में मुझे कोडी B.H. 7-8 के ट्रेसेज मिले हैं उसे इसका ओवर्डोस दिया गया है अच्छा, चलो ठीक है क्या वासा? अभिजीत, इस मंदिरा को किसे ने कोई ऐसा जहर दिया है ड्रग दिया गया जिसकी वज़े से उसे पार्लस उसका अटेका गया लखबा मार गयी मतलब कोई मंदिरा के पीछे भी पड़ा है लगता तो यही है लेकिन सर कौन हो सकता है वही जैवंती वही जिसने समिरा के फोन से दिपेका को फोन किया उसके मरने के तुरंत पहले पता लगाना पड़ेगा यह फोन कहां से किया गया था कहां से मंधिरा की घर की अच्छी तरह से इस तलाशी ल्यनिंपड़ेगी क्योंकि इन āषारों को जहर Manndira के घर पर ही दिया गया था इतने सारे डॉक्टर? ॏ डॉक्टर डॉक्टर ॏ डॉक्टर ढमयन थे टीन टीन डॉक्टर इलाज की निये? ये तीनों थेरपी स्पेसिलिस्ट हैं, महीने खास तर पर मंधिरा जी के इलाज के लिए लेकर आया हूं खास विए लेकर आया हूं क्या बात है, आप लोग कुछ हमको भी समझाओगे देखिये, इनके मास पेशियों की स्पीड बढ़ गई है इसलिए इनके बलड में फ्लक्चुएशन हो रहे है हमें इनहीं फ्लक्चुएशन को अक्सलरेशन में बतलना होगा या? डॉक्टर जेके, हमें क्रिटिकल टेंपरेशर यानि की सटिक तापमान पर पानी गरम करके लाना होगा और उसमें हमारी पाहड़ी जड़ी बूटियां मिलानी होगी हाँ, सही का आपने किचिन का आपका? नहीं, रुक्ये ला, मैं पानी लेके आता हूँ, मैं लेके आता हूँ ओ, नो, थैंक्यू देखो, ये इंडिपेंडेंडेंट तेरपेस्ट्स है ये अपना काम कुद करने में बिलीव करते है जर्में? सालूं के साब कहरे दे कि उन चारों को जो जहर दिया गए था वो नमक की तरह दिखता है सर, लेकिन अगर मंदिरा ने खून किया न तो उसने घर के नमक के साथ नहीं रखा होगा उसने कहीं अलग सा रखा होगा येस, डॉक्टर जेके डॉक्टर जेके जब लोगों के सामने अक्टिंग करनी होती है तो करेक्टर में रहती हो जब यहां पर अकेला हूँ मैं तो डॉक्टर जेके अरे पंगज दूंटे दूंटे डॉक्टर, इन्हें थोड़ी देर के लिए बाहर ले चाहिए प्लेस यह क्या कर रहे हैं आप लो गरम पानी के लिए बरतन ढूंड रहे हैं तो यह हाथों में गलक्स क्यों सर समीरा का फोन यहीं पहता जब उसने देपेका को कॉल किया था इसका मतलब है जरूर इसा मिसेस मलीका का कुछ न कुछ हाथ है दीपिका के खूल में दरुवादा खुलो सर यह दरुवाजा क्यों नहीं कोल रहे हैं अब भाग तो नहीं गया एक मिण सर सर पे चोट लेगी सर पे चोट लेगी मयूर जरा देखो कर पे कोई है क्या जिल्दा है बेहोश है यह आउरत इसकी फोटो तो मैंने वहां मंदीरा के घर में देखी थी मलीका जी अब ठीक है मलीका जी महीं परस्टेट बॉक्स लिखना है जल दी अब भुटिया आप लोग हाई जीन आप वी आर डॉक्टर OCD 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 यहां क्या कर रहे हो तुम यहां क्या है ना वो पेट पे थोड़ी क्याश होगी थी इसलेए वो इसलेशन कर रहा था आरे कहा हो ही ना आरे यह भुमन कहीं क्या आजा आरा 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 सार यह लेको यह लेको सार शाद यही किसने मारा आपको कुछ पता नहीं पड़ा सर शायद कोई घर में घोसाया था और पीछे से मुझ पे हमला कर दिया मलिकाजी यह मंदीरा आप कैसे जानती होने वो भाबी है मेरी पर क्या हुआ है सर मंदीरा के कुछ रिष्टदारों का खून हो गया और और वो भी पैरलाइस हो चुके इसी सिलसले में आपसे बात करने खोट यह औरत पैसो के लिए कुछ भी कर सकती है इसने पैसो के लिए मेरे भाई को मारा उनकी पहली बीवी को मारा था इनका कोई कुछ नहीं बिगार सकता सर यह बहुत खतरनाक औरत है अज़ा कल शाम किसी ने दिपिका को फोन किया था आपने किया था दिपिका समीरा के मोबाइल से कौन समीरा मैं तो यहां अकेली रहती हूँ मैंने कोई फोन नहीं किया सर तो फिर आपके घर से कल शाम किसी ने दिपिका को कैसे फोन किया कल शाम को हाँ सर कुछ यहाद आरहा है कल मेरी घर कोई आया था जो मेरी और मंदीरा भावी के रिष्टेदार है कौन है वो झाल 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 यह आवाज किसी चैन्वर की आवाज लेकिन सी एडी वाले तो वो डेप लेकर चले गाते है अपने साथ में यह दोन अवालäss अवाज कोई पमुआ काराँ उन्हेश अवाले प्रें। मיצेश डेपरी ची वाालनी वाले tryまだ कोई अवाले काराँ वालніमारे अ electrical लेकिरे वी वाला इjangल इंवाले उन्हें में किसी खरी है प्रुब चीज़ित से चीज़ित से तुब आगे की प्रुब आगे, प्रुब इस भाने से अीज़ है वह को एंगे कीरा है, प्रुब दिए तो प्रुब धे जूबします क्ईम्मेट व्योंट ब क्पार पूल form जर मेंग क्पारि praw geç Tribal के Ludovic किस्रा पे सब अगो को क्पार अगे अंग क्वार बंग पह valueности कि अu के अ रह रह रह? रहो हूँ र scorी हूँ वुम हुख हुआ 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 नहीं, नहीं, नहीं… नहीं… नहीं, नहीं… पेहने तुम्हें जान आनल बन के एधिका को मानने के नहीं घादा अब तुम मुझे पे अमला तरने आगे, अगर एक कदमी आगे बढ़ाया ना, तो तुम्हारी कौपनी उड़ा दोंगी, पीजे हाट, हाई पीजे! यहांदी? मल्ली कब हुआ? हाँ कुछ कहना है मैं? हाँ? क्यों अमारा ते पे कॉटनेत मलकूम? मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था मेरे पिटाजी के गुसरने के बाद मंदीरा मा ने मुझे नौक्रानी बना के रख दिया इस भूआ ने भी मेरी कोई मदद नहीं की और अब मंदीरा मा ये सारी विरासत अपने बतीजे बतीजों के नाम करने वाली थी जिसमें सिर्फ मेरा और मेरा हक है मंदीरा ने उन चारों को उसरा खाने में जहर दे दिया है न भूआन मैं क्या करता सर आप लोग समझ भी नहीं सकते वह और कितनी बेराहम और खतरनाक है उसने कहा चारों के खाने में जहर डाल दे और मैंने डाल दिया मैं मजबूर था सर मैंने उससे पूछने की कोशिश की और पूचा भी मैं ने आप ऐसे क्यों कर रही है उसने का कि इन चारों लोगों से मुझे खत्रा है ये लोग मुझे पैसे के खत्रा MARTIN निम्हury तुम्हे पुता ने इसलिए तुमने भी उन चारों को मारने का प्लान बनाई हाँ और तुमने अपने सौतेली मा को ऐसा ड्रग बिया जिससे वो पैरलाइज हो जाए सारे जिंदगी उन्होंने जो काम किया है उसके लिए ये सजाभी कम है मैंने अपना पदला उस दिन लिया जिस दिन उसने दावत रखी थी उस रात मैंने उनके दूद में कोडी बिये सेवने नाम का ड्रग मिटा दिया था जिससे वो पैरलाइस्ट हो गए मालीकाजी को मारने की कोशिश क्यों किया भी काड़ा था इनोने तुमारा मैं डर गई थी मैंने सोचागे आप लोग इन तक पहुँचके तो मैं मुसीबत में फस जाओंगी क्या हासिल हुआ यह सब करके हैं मेरे दिल को सुकून मिला सारी जिंदगी जिन पैसों के लिए इस औरत ने मेरे पिताची को बेवकूफ बनाया मेरे मम्भी और पापा को मारा मुझे नौकरानी बना के रख दिया अपने सगों को जहर दिया आज उसी दौलत की एक भी फोटी कोड़ी उसके किसी काम की नहीं है तुम्हे भी तो कुछ नहीं मिला इस जाइदाची दो दो खोन किये हैं मंदीरा को अपाहिज बना दिया अब तुम्हे ये महल नहीं जेल की काल कोटरी नसीब होगी हुआ हुआ हुआ